Hello student, science in 3D channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Isha Sharma और आज की ये वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में जिस टॉपिक पर मैं बात करने वाली हूं वो इतना कॉम्प्लेक्स हो जाता है बच्चों के लिए, उसमें बच्चे इतना उलझ जाते हैं, उन्हें समझ नहीं आता। बट क्योंकि आज आप हैं science in 3D channel पर, जहां हम सब कुछ 3D में लेकर आते हैं एक बेटर और इजी अंडरस्टैंडिंग के लिए, तो आज का ये टॉपिक भी हम 3D में ही पढ़ेंगे और समझेंगे। और ये जो टॉपिक है जो इतना मुश्किल हो जाता है समझना, एकदम मक्खन की तरह क्लियर हो जाएगा, बहुत अच्छे से समझ आएगा और कोई डाउट नहीं रहेगा। आपको नोट्स लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपके सारे कॉन्सेप्ट, सारे डाउट आज क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं neurons की, यानी nervous system की structural and functional unit, nerve cells. जितने भी स्टिमुलस होते हैं, जो भी स्टिमुलाई हैं, चाहे वो बाहर से हो, आउटर सराउंडिंग से या फिर बॉडी के अंदर से हो, रिसीव करने का काम, उनको प्रोसेस करने का काम और ट्रांसमिट करने का काम हमारी ये नर्व सेल्स ही करती हैं। Nervous system में दो तरह की सेल्स बेसिकली होती हैं, एक्साइटेबल सेल्स जिसमें ये neurons आते हैं और नॉन एक्साइटेबल सेल्स जिसमें और भी बहुत तरह की सेल्स आती हैं। एक एग्जाम्पल अभी हम करेंगे शवान सेल्स का, जो माइलिन शीथ बनाती हैं। वो सेल्स ट्रांसमिशन तो नहीं करती, उनका कोई रोल नहीं होता नर्व इंपल्सेस को रिसीव करने में या ट्रांसमिट कराने में, लेकिन रिपेयरिंग और मेंटेनेंस जैसे काम वो सेल्स करती हैं। आज हम एक्साइटेबल सेल्स की बात करने वाले हैं, neurons की, कितने टाइप है neurons के, टाइप्स ऑफ neurons के बारे में आज हम जानेंगे। और हम जानेंगे कि जो नर्व इंपल्सेस होती हैं, जो सिग्नल्स होते हैं, स्टिमुलस होता है, उसका जनरेशन और कंडक्शन कैसे हो रहा है। और हम जानेंगे ट्रांसमिशन के बारे में, कितनी तरह के होते हैं, केमिकल साइनेप्स, इलेक्ट्रिकल साइनेप्स, सारी चीजों पर बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टाइप्स ऑफ न्यूरॉन से। तो जैसा कि मैंने बताया कि nervous system का पार्ट है, तो यहाँ पर ब्रेन में जो ये चमचम हो रही है ये है नर्व सेल्स। इसके अंदर जाएंगे और देखेंगे सबसे पहले मल्टीपोलर न्यूरॉन। मल्टीपोलर न्यूरॉन जो मोस्ट कॉमनली पाया जाता है, जो हमारे अंदर सबसे ज्यादा काम करता है, जो कॉमन है, वो है ये एक टिपिकल न्यूरॉन का स्ट्रक्चर, मल्टीपोलर न्यूरॉन। Neurons के अगर मैं पार्ट्स की बात करूं तो इसके तीन पार्ट्स हैं। पहला तो होगा ये dendrites, उसके बाद आएगी सेल बॉडी, और उसके बाद ये जो एक एक्सटेंशन है, लॉन्ग अनब्रांच्ड एक्सटेंशन, ये है एक्सॉन। तो न्यूरॉन के कितने पार्ट? तीन पार्ट, डेंड्राइट, सेल बॉडी और एक्सॉन। अब देखेंगे कि इसमें dendrites कैसे हैं। आपको दिख रहा है सामने ही कि ये जो मल्टीपोलर न्यूरॉन है इसमें मैनी dendrites हैं। आपसे कोई भी पूछेगा तो आप क्या बोलोगे कि मल्टीपोलर neurons में मैनी dendrites हैं और एक एक्सॉन है। तो यहां पर देखो, कितनी सारी यहाँ पर ब्रांचिंग निकली हुई हैं, कितनी सारी एक्सटेंशंस हैं और एक से ज्यादा हैं तो ये मैनी dendrites हैं। सेल बॉडी है, इसकी लेबलिंग देख लेते हैं अब। dendrites हो गया, उसके बाद क्या आया, सेल बॉडी। सेल बॉडी जिसे पेरिकारियन भी बोल सकते हैं, जिसे साइटोन भी बोल सकते हैं। उसके अंदर एक न्यूक्लियस है और कुछ ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट है, जिनको हमने क्या बोला, निजल ग्रेन्यूल्स। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी एडवांस होती गई थी ना, तो हमें पता चला था कि ये निजल ग्रेन्यूल्स और कुछ नहीं बल्कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ईआर और राइबोसोम्स हैं। तो ईआर प्लस राइबोसोम इवेंचुअली क्या हो गया, आरईआर, यानी रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। उसके बाद आता है एक्सॉन। एक्सॉन जिसमें थ्रू आउट शवान सेल्स प्रेजेंट हैं, नॉन एक्साइटेटरी सेल्स, जिसका मैंने बताया जो न्यूरोग्लायल सेल्स होती हैं, ट्रांसमिशन में जिनका कोई रोल नहीं होता, लेकिन और बहुत से फंक्शंस ये करती हैं। ये बनाती हैं माइलिन शीथ। एक इनका फंक्शन क्या है कि ये माइलिन शीथ बनाती हैं। माइलिन शीथ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल आता है ट्रांसमिशन में। जब बहुत एफिशिएंट और क्विक ट्रांसमिशन कराना होना तो माइलिन शीथ वहां पर मेजर रोल प्ले करती है, बहुत फास्ट ट्रांसमिशन कराती है। उसके बाद अब यहां पर शवान सेल्स तो सब जगह प्रेजेंट है थ्रू आउट, बट कहीं कहीं पर माइलिन शीथ एब्सेंट है, माइलिन शीथ नहीं है। उस रीजन को हम क्या बोलेंगे, नोड ऑफ रेनवियर। उसके बाद आता है हमारा एक्सॉन टर्मिनल, और ये जो नीचे बल्ब जैसे स्ट्रक्चर है इन्हें बोलते हैं साइनेप्टिक नोब। साइनेप्सिस क्या होगा उसके बारे में भी आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले जान लेते हैं कि इसका रोल क्या है। जो न्यूरॉन के पार्ट्स हैं, डेंड्राइट, सेल बॉडी और एक्सॉन, इनका रोल क्या है। तो जो भी स्टिमुलस होता है उसको रिसीव करते हैं dendrites. सिग्नल आएगा, स्टिमुलस आएगा, dendrites रिसीव करेंगे। सेल बॉडी क्या करती है, उनको इलेक्ट्रिकल इंपल्स में कन्वर्ट कर देती है, और फिर जो ट्रांसमिशन होता है वो होता है एक्सॉन के थ्रू। यहाँ पर अगर माइलिन शीथ प्रेजेंट है तो वो फास्ट हो जाता है, ये एक्शन पोटेंशियल की जो स्पीड होती है उसको बढ़ा देते हैं, तो फास्ट ट्रांसमिशन कराती है माइलिन शीथ। और माइलिन शीथ इंसुलेटिंग लेयर भी होती है, एक इंसुलेटिंग लेयर की तरह भी काम करती है। तो ये तीन फंक्शन होते हैं डेंड्राइट, सेल बॉडी और एक्सॉन के। स्टिमुलस को रिसीव करना, फिर उसको इलेक्ट्रिकल इंपल्स में कन्वर्ट करना और फिर एक्सॉन के थ्रू ट्रांसमिशन। ये हो गया मल्टीपोलर न्यूरॉन। दूसरे टाइप का न्यूरॉन कैसा है, चलिए वो भी देख लेते हैं। दूसरा आता है हमारा बाईपोलर न्यूरॉन। बाईपोलर, बाई मतलब दो, तो दो एक्सटेंशन होंगे इसमें। एक तो डेंड्राइट है, अब यहाँ कंफ्यूज नहीं होना कि ये इतने सारे निकले हुए हैं, ये इसके ब्रांच है। ये एक एक्सटेंशन है, एक डेंड्राइट, ये दूसरी एक्सटेंशन है जो है एक्सॉन। तो एक डेंड्राइट, एक एक्सॉन, बाईपोलर न्यूरॉन, बाकी सब कुछ सेम है, वही cell body, nucleus, Nissl granules, axon terminal, Schwann cells और माइलिन शीथ।
तीसरा आता है यूनिपोलर। यूनि मतलब एक, एक ही एक्सटेंशन होगी और वो होगा इसका एक्सॉन। उसके बाद दो तरह के और neurons की भी बात की जाती है। एक है एपोलर न्यूरॉन, जो सबसे पहले देखे गए थे सिलेंट्रेटा में यानी हाइड्रा में। बहुत ही सिंपल से neurons थे। सबसे पहले जो neurons आए थे, जो नर्व सेल्स थी, वो सिलेंट्रेटा में ही देखी गई थी और वो सिंपल टाइप थे, मतलब उनमें कोई भी डेंड्राइट नहीं था, कोई एक्सॉन नहीं था। कैसे थे वो? वो कुछ इस तरह से थे। तो ये थे हमारे एपोलर neurons. दूसरे तरह के neurons आते हैं इन तीनों के अलावा, मल्टीपोलर, बाईपोलर और यूनिपोलर के अलावा एपोलर थे सिलेंट्रेटा में, और दूसरे कौन से थे? सूडो यूनिपोलर। सूडो मतलब नकली, तो सूडो यूनिपोलर मतलब कि यूनिपोलर जैसे तो दिखते हैं बट यहां से ना बाइफर्केट हो जाते हैं, यहां से उनका बाइफर्केशन आ जाता है, तो सूडो यूनिपोलर हो जाते हैं। अब हम देखेंगे कि जनरेशन और कंडक्शन कैसे हो रहा है नर्व इंपल्स का। चलिए, यहाँ पर न्यूरॉन है, ये देखो, ये जो बिजली कड़की, ये है सिग्नल। जब फास्ट एक सिग्नल आता है, जब एक्शन पोटेंशियल आता है, तो यहाँ पर हम अलग-अलग फेजेस की बात करेंगे। सबसे पहले आएगा रेस्टिंग फेज, उसके बाद आएगा डीपोलराइजेशन, उसके बाद आएगा रिपोलराइजेशन। एक और फेज होता है हाइपरपोलराइजेशन, उसके बारे में मैं बात करूंगी रिपोलराइजेशन के बाद। तो सबसे पहले देखते हैं कि जब स्टिमुलस नहीं आया है तब मेम्ब्रेन कैसा है। ये हमने एक छोटा सा सेक्शन लिया, न्यूरॉन के अंदर गए एक नर्व सेल का हमने एक छोटा सा सेक्शन लिया है यहाँ मेम्ब्रेन का, और जब स्टिमुलस नहीं आया है तो ये रेस्टिंग मेम्ब्रेन, ये रेस्टिंग फेज कैसा है, इसमें क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले अभी जो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल होगा वो कितना होगा? वो होगा माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट। ठीक है, एक चीज हो गई। बाहर का मेम्ब्रेन कैसा है, मतलब बाहर आउटर साइड कैसी है मेम्ब्रेन की, वो है पॉजिटिवली चार्ज। ये है एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड, ये है इंट्रा सेल्यूलर फ्लूइड जिसको एक्सोप्लाज्म भी बोल देते हैं। बाहर की साइड कैसी है, पॉजिटिवली चार्ज्ड है। बाहर किसकी कंसंट्रेशन ज्यादा है, सोडियम आयंस की। जो ग्रीन वाले हैं वो सोडियम आयंस हैं, पर्पल वाले पोटेशियम आयंस हैं। बाहर पॉजिटिव चार्ज है और सोडियम आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा है। इनर साइड नेगेटिवली चार्ज्ड है और क्या है, पोटेशियम आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा है।
अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आया होगा कि यहाँ पर Na प्लस है और K प्लस है, तो बाहर तो पॉजिटिव है, ठीक है, Na प्लस की कंसंट्रेशन ज्यादा है, बाहर पॉजिटिव चार्ज है, बट अंदर नेगेटिव क्यों है? इसका एक सिंपल सा रीजन है कि पोटेशियम आयन के साथ साथ इनर साइड पर कुछ नेगेटिवली चार्ज्ड प्रोटीन्स भी प्रेजेंट होते हैं जो डोमिनेटिंग होते हैं, तो इस वजह से वो चार्ज को क्या कर देते हैं, नेगेटिव कर देते हैं, वो इनर साइड को नेगेटिवली चार्ज कर देते हैं। और क्या प्रेजेंट है, अब इस मेम्ब्रेन में लगे हुए हैं कुछ लीकी चैनल्स। लीकी मतलब जो लीक करते रहेंगे। जैसे नल होता है, नल अगर ऊपर से फ्री हो जाए, मतलब बंद ना हो, होता है ना कि उसको घुमाते रहो घुमाते रहो, वो बंद नहीं होता, तो पानी क्या होता है, वो बहता रहता है। कभी-कभी नल बंद हो जाता है बट कहीं से लीकेज हो रही होती है तो पानी बहता रहता है। वैसे ही काम करते हैं ये लीकी चैनल्स। ऐसा नहीं है कि एक पर्टिकुलर टाइम पर क्लोज हो रहे हैं या एक पर्टिकुलर टाइम पर ओपन हो रहे हैं, ये ओपन ही रहेंगे। तो लीकी चैनल्स पोटेशियम आयंस के लिए ज़्यादा होते हैं, सोडियम के लिए कम होते हैं। मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी रेस्टिंग फेज में पोटेशियम के लिए ज़्यादा है, सोडियम के लिए कम है। और ये चीज़ आप यहाँ पर देख भी सकते हो कि पोटेशियम आयंस देखो ज़्यादा जा रहे हैं, जो पोटेशियम आयंस हैं वो ज़्यादा जा रहे हैं बाहर, अंदर से बाहर जा रहे हैं, और जो सोडियम आयन है वो बाहर से अंदर आ रहे हैं लेकिन कम आ रहे हैं। तो इसको अब यहाँ पर ये जो आयंस इधर उधर जा रहे हैं, अंदर से पोटेशियम बाहर जा रहे हैं, बाहर से सोडियम अंदर आ रहे हैं, तो क्या एक डिसबैलेंस नहीं हो जाएगा? क्या आयनिक कंसंट्रेशन चेंज नहीं हो जाएगी? क्या ग्रेडियंट में चेंज नहीं आ जाएगा? इसी चीज़ को मेंटेन करने के लिए यहाँ पर लगा होता है पंप। वहां पर मैंने बोला चैनल, यहाँ पर मैंने बोला पंप। पंप है इसीलिए यहाँ पर एटीपी का यूज होगा, यानी एनर्जी का यूज होगा। तो वो एनर्जी यूज करके, ये देखो, ये एटीपी को यूज करके तीन सोडियम को अंदर से पकड़ के बाहर फेंक दिया और बाहर से दो पोटेशियम के आयंस पकड़े और अंदर फेंक दिए। थोड़ा सा इस, इस वाली चीज को मेंटेन करने के लिए। तीन सोडियम क्यों है? क्योंकि भाई तीन ही बाइंडिंग साइट है। दो पोटेशियम क्यों है? क्योंकि दो बाइंडिंग साइट है पोटेशियम की। तो ये कुछ हाल है रेस्टिंग फेज में। अब क्या होगा जब एक स्टिमुलस आएगा, जब एक्शन पोटेंशियल आएगा, तब क्या होगा? तब होगा डीपोलराइजेशन। तो यहां से देखो, अब स्टिमुलस आया, ध्यान से देखना, यहां पर ये स्टिमुलस आया और अब चार्ज चेंज हो रहा है, ऊपर आउटर साइड अब हो जाएगी नेगेटिव, सोडियम चैनल्स ओपन हो जाएंगे। यहां पर देखना, जैसे ही स्टिमुलस पास हुआ, सोडियम चैनल्स ओपन हुए और सोडियम अंदर आना शुरू हो गया, भर भर के सोडियम आयंस अंदर आएंगे। अब बाहर यानी आउटर साइड पर कैसा चार्ज है? नेगेटिव, अंदर क्या हो गया? पॉजिटिव। तो जब डीपोलराइजेशन होता है, जब स्टिमुलस आता है तो क्या होगा? सोडियम चैनल्स ओपन हो जाएंगे, बाहर का चार्ज क्या हो जाएगा? नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि सोडियम आयंस अब बाहर से अंदर आ रहे हैं, अंदर आ रहे हैं। अब पोटेशियम भी है, सोडियम भी आ चुका है, तो अंदर की साइड अब क्या हो जाएगी? पॉजिटिवली चार्ज्ड। तो इनर साइड हो गई पॉजिटिवली चार्ज्ड, बाहर का चार्ज क्या हो गया? नेगेटिव। यहाँ पर मेम्ब्रेन पोटेंशियल कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा माइनस सेवेंटी से हो जाएगा ये प्लस थर्टी मिली वोल्ट। डीपोलराइजेशन में सोडियम चैनल ओपन हुए तो सोडियम भर भर के अंदर आए, मेम्ब्रेन पोटेंशियल चला गया प्लस थर्टी मिली वोल्ट पे। अब क्या होगा आगे देखते हैं। ये स्टिमुलस जा रहा है, ये स्टिमुलस एक साइड से दूसरी साइड पे पॉजिटिव से नेगेटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव चार्ज चेंज हुआ। तो यहां पर क्या दिखाया गया है, यहां पर जब स्टिमुलस था तो यहां पर डीपोलराइजेशन हुआ, इस साइट ए पर जब स्टिमुलस आया तो डीपोलराइजेशन हुआ, सोडियम चैनल ओपन हो गए, साइट बी पर अभी रेस्टिंग फेज है। जब ये स्टिमुलस साइट बी पर आया तो क्या हुआ, यहां पर अब डीपोलराइजेशन हो गया, सोडियम चैनल्स ओपन हुए, बट यहां पर अब सोडियम चैनल्स इनएक्टिवेट हो जाएंगे और क्या होगा, अब पोटेशियम चैनल्स ओपन हो जाएंगे और वो होगा रीपोलराइजेशन। तो क्या हो रहा है, जो कंडक्शन की डायरेक्शन होगी वो होगी A to B, B to C, C to D. तो कुछ इस तरह से ये आगे आगे बढ़ता जाएगा। मुझे एक इम्पल्स मान लो, मुझे एक्शन पोटेंशियल मान लो, मैं यहाँ हूँ, यहाँ डीपोलराइजेशन हुआ, सोडियम चैनल्स मैंने खोल दिए, सोडियम भर भर के अंदर आया, inner side positive, outer side अब नेगेटिव हो जाएगी। अब मैं आगे यहाँ पर रेस्टिंग ही है, अब मैंने यहाँ आगे वाली साइड पर मूव किया, साइट बी पर, अब यहाँ डीपोलराइजेशन हुआ, यहाँ मैंने सोडियम चैनल्स ओपन किए, बट यहाँ पर अब पहले वाली साइड पर सोडियम चैनल्स इनएक्टिवेट हो जाएंगे और क्या होगा, पोटेशियम चैनल्स ओपन हो जाएंगे और पोटेशियम अंदर से बाहर जाएगा, वो होगा रीपोलराइजेशन, मतलब रिस्टोर करना वापस से, ये प्लस थर्टी से वापस लेकर जाना, उसको बोलते हैं रिस्टोर करना, रीपोलराइजेशन। अब क्या हुआ, यहाँ पर अब है रिपोलराइजेशन, यहाँ है डीपोलराइजेशन। अब वापस से स्टिमुलस आगे गया, एक्शन पोटेंशियल आगे गया, तो अब यहाँ डीपोलराइजेशन हो रहा है, पीछे पीछे पोटेशियम चैनल्स खुल रहे हैं, आगे सोडियम चैनल्स खुलते जा रहे हैं। तो इस तरह से ये पॉजिटिव टू नेगेटिव डायरेक्शन होती है कंडक्शन की। इनर साइड पर, इनर साइड पर ए टू बी है, आउटर साइड पे क्या है, B to A, outer side पर है बी टू ए, क्योंकि पॉजिटिव टू नेगेटिव होगा। डायरेक्शन ऑफ कंडक्शन क्या होगी? पॉजिटिव टू नेगेटिव। तो यहां पर ये कैसी होगी? ऐसे। तो ये पूरा एक सर्किट कंप्लीट होता है, ये पूरा एक सर्किट कंप्लीट होता है। आगे देखेंगे अब रिपोलराइजेशन का कि रिपोलराइजेशन में एक्चुअल में क्या हो रहा था। ये है रिपोलराइजेशन। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये जो पोटेशियम चैनल्स हैं पर्पल कलर के, ये अब ओपन हो जाएंगे। ये पोटेशियम चैनल्स ओपन हुए, अब पोटेशियम बाहर जा रहा है। सोडियम को तो हम डिफ्यूजन से नहीं भेज सकते, पोटेशियम आयंस क्या होते हैं वो अंदर से बाहर जाते हैं। और देखो चार्ज वापस रिस्टोर हो रहा है, चार्ज वापस से रिस्टोर हुआ, outer side positive, inner side वापस से नेगेटिव होना स्टार्ट हो जाती है। अब प्लस थर्टी से रिस्टोर करना है माइनस सेवेंटी, बट यहाँ पर पोटेशियम चैनल्स एकदम से क्लोज नहीं होते, एकदम से इनएक्टिवेट नहीं होते, इनको इनएक्टिवेट होने में टाइम लगता है। तो माइनस सेवेंटी भी क्रॉस हो जाता है, माइनस सेवेंटी से माइनस एट्टी हो जाता है, माइनस नाइन्टी। तो उस पीरियड को हम बोलते हैं हाइपर पोलराइजेशन। तो वापस उसको माइनस सेवेंटी मिलीवोल्ट मेंटेन किया जाता है, बट वो क्रॉस हो जाता है क्योंकि इनको इनएक्टिवेट होने में थोड़ा टाइम लगता है। उस पीरियड को, उस जब वो माइनस सेवेंटी से क्रॉस करके माइनस एट्टी माइनस नाइन्टी हो गया है, उसे हम बोलते हैं हाइपर पोलराइजेशन। जब ये हो गया, अब रिपोलराइजेशन के बाद क्या होगा, जब वापस से माइनस सेवेंटी को मेंटेन कर लिया जाएगा। अभी यहाँ पर पोटेशियम चैनल्स ओपन होते हैं और पोटेशियम बाहर जा रहे हैं, रिस्टोर किया जा रहा है। जब रिस्टोर हो जाएगा, जब वापस से माइनस सेवेंटी आ जाएगा, तो ये होगा री एस्टैब्लिशमेंट ऑफ रेस्टिंग पोटेंशियल। अब इस स्टेज पे क्या है, रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल वापस माइनस सेवेंटी मिलीवोल्ट, बाहर पॉजिटिव, इनर साइड पर नेगेटिव, लीकी चैनल्स काम कर रहे हैं, पंप काम कर रहा है, बाकी सब कुछ अब जैसा हमने फर्स्ट स्टार्ट किया था उसी स्टेज पर अब हम वापस आ गए हैं। तो इस तरह से होता है कंडक्शन। ट्रांसमिशन कैसे होता है, अब ट्रांसमिशन का भी हम देख लेते हैं। ट्रांसमिशन में एक न्यूरॉन का तो रहेगा एक्सॉन टर्मिनल, दूसरे के रहेंगे डेंड्राइट। dendrites का मैंने क्या बताया था, स्टिमुलस रिसीव कौन करेगा, dendrites रिसीव करेंगे। तो यहाँ पर इसके dendrites हैं और इसका क्या है, ये एक्सॉन टर्मिनल। बीच में होते हैं जंक्शन, बीच में जो जंक्शन है उसी को हम साइनैप्स कह रहे हैं। साइनैप्स इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यही अलाउ करता है कि ये जो सिग्नल है वो पास हो, जो ट्रांसमिशन हो उस ट्रांसमिशन को ये अलाउ करता है साइनेप्स, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में। तो यहाँ पर ये साइनेप्स होता है। दो तरह के होते हैं, केमिकल साइनेप्स और इलेक्ट्रिकल साइनेप्स। केमिकल के बारे में बहुत पढ़ा जाता है, लेकिन आज हम दोनों के बारे में पढ़ेंगे। पहले केमिकल से ही स्टार्ट करते हैं। ये देखो, ये सेल्स ही हैं, ये नर्व सेल है। एक न्यूरॉन का एक्सॉन टर्मिनल, दूसरे का डेंड्राइट। ये देखो, ये पूरी बनी हुई है यहाँ पे। तो यहाँ पर होते हैं साइनेप्टिक वेसिकल्स। इन वेसिकल में न्यूरोट्रांसमीटर्स प्रेजेंट होते हैं। न्यूरोट्रांसमीटर्स यानी केमिकल मैसेंजर। यहाँ पर कुछ voltage gated calcium channels present होंगे जो ये कैल्शियम आयंस की एंट्री करवाएंगे। उसके अलावा ये तो हो गई pre synaptic cell, pre synaptic cell का ये मेम्ब्रेन, ये हो गई पोस्ट साइनेप्टिक जो रिसीव करेगी सिग्नल को। उसके बाद ये पूरा साइनेप्स है, बीच में क्या है, साइनेप्टिक क्लेफ्ट, जो ये स्पेस है। जब ये स्पेस ज्यादा होता है, यानी ये दो neurons हैं, इनके बीच का जो स्पेस है वो ज्यादा है, तो केमिकल साइनेप्स होगा। अगर स्पेस कम है, 0.2 नैनोमीटर के अराउंड है, स्पेस कम है, ये साइनेप्टिक क्लेफ्ट कम है, तो क्या होगा, तब इलेक्ट्रिकल साइनेप्स होता है। डीपोलराइजेशन के टाइम पर जब डीपोलराइजेशन होगा, स्टिमुलस आएगा, तो ये voltage gated calcium channels open हो जाएंगे, कैल्शियम आयंस अंदर आए और एक्सोसाइटोसिस से अब ये साइनेप्टिक वेसिकल से न्यूरोट्रांसमीटर्स बाहर आ जाते हैं और बाइंड करते हैं लाइगेंड गेटेड सोडियम चैनल से। इससे क्या होगा, चैनल्स ओपन हो जाएंगे और ये जो ऑरेंज कलर के सोडियम आयंस हैं ये इसके थ्रू अंदर आ जाएंगे, यहाँ पर यहाँ आ जाएंगे पोस्ट साइनेप्टिक सेल में। इसको फिर से देखते हैं। जब डीपोलराइजेशन हुआ तो ये जो वोल्टेज गेटेड कैल्शियम चैनल्स हैं ये ओपन हो जाएंगे, कैल्शियम आयंस अंदर आए। उसके बाद क्या हुआ, न्यूरोट्रांसमीटर एक्सोसाइटोसिस से ये साइनेप्टिक वेसिकल से बाहर आएंगे और ये देखो ये बाइंड कर गए हैं अब लाइगेंड गेटेड सोडियम चैनल से। उसके बाद क्या होगा, ये चैनल खुलेंगे और सोडियम आयंस अंदर आ जाएंगे। तो ये हो गया केमिकल साइनेप्स। इलेक्ट्रिकल में स्पेस कम होगा तो यहाँ पर गैप जंक्शन से ही काम चल जाएगा। गैप जंक्शंस होंगे और क्या होगा, ये आयंस इन्हीं के थ्रू आ जाएंगे अंदर। तो क्या हो रहा है, यहाँ पर फटीग के कोई चांसेस नहीं है। ये फास्टेस्ट ट्रांसमिशन है इलेक्ट्रिकल, ये हार्ट में होता है। हार्ट में फटीग का कोई चांस नहीं है, हमारा दिल नहीं थक सकता, उसे कॉन्टिन्यूसली काम करना है, उसे कॉन्टिन्यूसली धड़कना है। तो ये इलेक्ट्रिकल जो साइनेप्सिस हैं ये वहाँ पर मिलते हैं, यहाँ पर फटीग नहीं होगा। केमिकल में अगर न्यूरोट्रांसमीटर्स ख़त्म हो गए तो वो रुक भी सकता है, डिले भी हो सकता है और वहाँ पर फटीग भी होता है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको अच्छे से सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा, समझ आया होगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Also press the bell icon क्योंकि आने वाली हैं बहुत सारी अमेजिंग 3D वीडियोस। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको कोई और टॉपिक, ऐसे ही कोई और कॉन्सेप्ट 3D में समझना है, 3D में देखना है, तब भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, हम उसे भी लेकर आएंगे ऐसे ही 3D में। तब तक के लिए thank you so much, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।